हलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे सी टेक चैनल में फ्रेंड्स यह वीडियो एक्सल विगनर के लिए है और आप थम्नेल पे भी देखे होंगे कि साफ साफो पर लिखा हुआ है एक्सल फोर विगनर तो आप इस वीडियो में सिखेंगे जैसे आप फर्मूला यहाँ लिखा होता है इसके नीचे देखे आटो सम आटो सम में कुछ ओप्सन आपको दिखाए देता है सम, एवरेज, काउंट नमबर, मैक्सिमम, एंड मिनिमम इन ही पांचों के बारे में आप अच्छी तरह से समझेंगे और सिखेंगे तो चली वीडियो को continue करते हैं तो देखिए यहाँ पर कुछ मैं data type कर रखा हूँ example के लिए data है, नाम भी example के लिए दिया हुआ है तो सबसे पहले हम use करेंगे sum को कि sum को use क्या से किया जाता है, इसका फायदा क्या है और sum से होता क्या है तो देखिए यहाँ पर कुछ number type किया गया है, जैसे 25, 45, 21, वेगार वेगार हमें इन सभी को plus करना है और यहाँ पर answer लाना है तो plus करने के लिए दो formula use किया जाते हैं, एक तो plus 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 करके और दूसरा sum करके, तो पहले में आपको plus वाला बदाता हूँ कि किस तरह सी कहलता है, जैसे हमें आप पर ब्राबर type कर लिए और इसे select करेंगे, फिर plus प्रेस करेंगे फिर इसतर इसे select करेंगे plus select किये plus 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 तो हमने sell number plus, sell number plus, मताब sell number two plus plus सब पर plus कर दिया, sell number plus sell number, तो देखिए, सारा sell number के बीच में हमने प्लस लगा दिया और यहां से एंटर करेंगे तो 292 एंसर आ गया राइट एंसर है कोई दिक्कत नहीं है लेकिन बात आता है कि यह हजारों होते हैं सैकड़ों होते हम कितना प्लस-प्लस टाइप करते रहते हैं दिक्कत होता ना इसलिए हम यहां पर यूज करते हैं सम का अब उबपर भी क्लिक कर सकते आटो समं तो यहां पर समपर क्लिक कीजिए जैसे क्लिक कीजिए कि अस्च की यहां पर दोसों बार्ण में आ गया तो यहां असान तरीका है इसका फैदा एक और है कि अधि आप बीच में right click करके insert करते हैं तो भी यह खराब नहीं होगा formula आपका जोड आपका बिल्कुल सही होगा प्लस का answer बिल्कुल सही रहेगा लेकिन जब भी मैंने आपको पीछे बताया था प्लस प्लस करके cell by cell अधि हम इसमें insert कर देते तो यहां का answer हमारा गलत हो सकता था इसलिए जब भी आप प्लस करने किया उस लंबा प्लस करना हो काफी ज़्यादा रेटा को प्लस करना हो तो आप sum का use करें काफी अच्छा रहेगा control z से हम back लेगे तो friends यह बताया मैं आपको sum के बारे में कि इस तरह से आप प्लस कर सकते हैं सभी को जोड निकाल सकते हैं अब friends हम बात करते हैं average average क्या होता है जैसे कि आज मैं 100 रुपे कमाया कल 200 कमाया 300 कमाया किसी दिन 40 रुपे कमाया continue मैं 10 दिन काम किया अब 10 दिन काम किया तो मैं एक दिन 500 कमाया हो बाकी दिन 40-50 रुपे कमाया तो मैं यह तो नहीं कह सकता कि मैं रोज की सबसे 100 रुपे कमाता हूं मैं रोज 100 रुपे कमाता हूं नई जी उसी जगा पर average निकाला जाता है कि आपका लगभग एक दिन का income कितना है फिर एक दिन का आप काम कितना कर रहे है तो इसका भी आप दो तरीके से निकाल सकते हैं चाहतो सब को पहले plus कर लिजिए दिखें मैं आपको दिखाता हूं जैसे यहाँ पर click किया बराबर S.U.M. sum bracket और मैं सभी को plus कर दिया प्लस कर दिया देखें सभी को स्लेट कर लिया यहाँ पर आ गया bracket close अब एक कितना दिन है तो यहां से लेकर दस दिन है 12345678910 दस दिन है तो मैं यहाँ पर divide 10 से कर दूँगा कि हमें एक दिन का आ जा कि हमने एक दिन में कितना काम किया एंटर देखे 25.9 कि हमारा और सत लगभग एक दिन का 25.9 है किसी दिन 48 में हुआ है लेकिन हमें इसमें भी जंजट लग रहा है यार सम लगाएंगे डिवाइड करेंगे वेगरा नहीं सिंपल चाहिए तो सिंपल के लिए फिर आप सीधे यहां से से स्लाइट कीजिए और यहां पर जाईए और एवरेज पर क्लिक कर दिजिए तो देखिए 25.9 25.9 आ गया तो एंसर विल्कुल सही है तो यह भी आप अटमेटिक ला सकते है असानी से तो यह होता है हमारा एवरेज इस तरह से निकाल सकते हैं अब बारी आता है काउंट नमबर एंड वर्ड का यहां पर दो तरीके का फार्मुला यूज किया जाता है काउंट नमबर और काउंट वर्ड दो अलग-अलग है मैं आपको दोनों समझाऊंगा किस तरह से देखिए सबसे पहले तो हम बारी का बात करते हैं की काउंट नमबर का तो स्लेट करते हैं और यहां पर जाते हैं फर्मूला पर और यहां पर कॉंट नमर पर करते हैं तो दिखें यहां पर आ गया गया है काफी उताफ को गिंती कर सकते है कि टोटल कितना वर्ड है तो यह तो वर्ड काउंट का है लेकिन इतना अच्छा नहीं है जितना अच्छा मैं आगे भी बताने वाला हूं अब देखिए जो आप देखकर खुश हो जाईएगा यहां पर देखिए हम टाइप करते हैं बराबर अब मैंने यहां पर तो बराबर टाइप कर दिया अब हमें यहां पर काउंट नंबर के जगा काउंट इफ का फर्म लगाऊंगा सी ओ यू एन टी काउंट इफ काउंट इफ मैंने प्रेस टाइप किया ब्रेकेट कहां से कहां तक तो यहां से यहां तक ठीक है काउ कॉमा मैंने कर दिया और इन्वाटेड कोमा यह फिर डबल उपर कॉमा यह अब क्या करना चाहता हूं तो मैं चाहता हूं कि eight वाले वर्ड को count किया जाएं से मैं ने हैं अप इड्परेस कर दिया आप जीष वर्ड को भी count करना चाहते हैं आप उससे टाइब कर दिजिए यह तो मैं 8 टाइब किया हूँ लेकिन आप ABCD नेम बगरा किसी में भी टाइब कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं उसके बाद में invited कॉमा को close कर दिजिए और यहां से bracket close और enter तो देखिए यहां पर 8 word 3 word type किया गया है 1,2,3 जो 8 word है वो 3 time type किया गया है इसलिए यहां पर 3 time आ गया कि आपने 8 word को 3 word type किया है यदि मैं यहां से बढ़ा देता हूं यहां 16 के जगा फिर से 8 कर देता हूं तो क्या यह 4 होता है देखिए तो एंटर किया तो देहां आप फर 4 हो गया तो बिल्कुल सही से काम कर रहा तो आप इस तरह से अधी आपको seat बनाना है present, absent, time table, attendance वेगरा का तो आप बहुत असानी से इस formula का use करके अपने seat को manage कर सकते हैं तो यह तो हुआ count number and word का formula आपको कैसा लगा अच्छा लगा तो please like कर दिजिए अब friends हम बात करते है maximum का कि maximum किस तरह से निकाला जाता और इसका फैदा क्या है हजारों का list है और इसमें जानना है कि सबसे ज़्यादा number कौन सा है इसमें सबसे ज़्यादा number वाला कौन है या फिर्यादी कोई आप result बगारा बना रहे हैं तो यह formula आपको उस जगह काम आ जाएगा कैसे देखिए यहां पर हम select कर लिए इस तरह से और यहां पर जाते हैं और simple maximum पर max पर click कर देते हैं ठीक है तो देखिए यहां पर आ गया आप normal इस में जो वर्ड है maximum 48 है क्या मैं 60 करूं तो 60 आएगा तो देखिए 60 आ गया तो जो maximum वर्ड है इसमें 60 है सबसे ज्यादा number 60% है या फिर 60 है इसलिए यहां पर 60 आ गया इसी तरह से friends minimum भी काम करता है यदि आप drag select करके और यहां पर select click नहीं करना चाहते हैं आप थोड़ा लंब फर्मूला बार पर ब्रावर मिन मिनिमम ब्रेकेट स्टार्ट सभी को select कर लिजिए और ब्रेकेट साथ में close करके enterprise किजिए तो देखिए 11 11 सबसे कम नमबर 11 है इसलिए यहां पर 11 आया है तो यदि हम इसको 5 करते हैं तो क्या 5 होता है तो विल्कुल राइट 5 हो गया तो देखिए यह 5 सबसे कम नमबर है तो इस तरह से total, average, count, maximum और minimum के फार्मूले थे जो मैं आपको बहुत ही सरल तरीके से असान भासा में समझाया यदि friends आप जनना चाहते हैं कि सभी का average, sum और count क्या है तो आप बहुत असान तरीके से जान सकते हैं सिर्फ आपको select करना है यहां से click करके पूरा जितना भी आप answer जिसका जानना चाहते हैं उसे select कर लीजिए select करने का मैं एक और तरीक आपको बताता हूँ जैसे यहां पर click कर लीजिए shift को press करके रखिए और जहां तक आपको जाना एक corner पे click कर लीजिए एक साथ में all select हो जाएगा अब देखिए कि आपको नीचे दिखाई देगा यहां पर average 24.2 count 50 sum 1210 तो इस तरह से पूरा यहां पर 100 हो रहा है तो आप बीना किसी formula लगाए हुए भी आप किसी को भी sum check कर सकते हैं जैसे आपको इस तरह से चेक करना है तो आप देख सकते हैं कि sum 146 हो रहा है तो सिर्फ आपको जानना है यहां पर type नहीं करवाना है तो सिर्फ आप इस तरह से select कर लीजिए आपको नीचे यहां पर so कर जाएगा फ्रेंड्स मुझे पूरा उमीद है कि आपको यह पांचो के पांचो फार्मूले अच्छी तरह समझ में आया होगा यदि आपको किसी तरह से कोई problem है किसी तरह से कोई problem आ रहा है एक्सल में तो आप हमें comment करके जरूर बता है तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में अगले टोपिक के साथ तब तक के लिए बाई बाई